दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपने एक फिल्मी नगमा तो सुना होगा। फिल्मी नगमा ये है, इंतहा हो गई इंतजार की, आई ना कुछ खबर मेरे प्यार की। तो इस समय टिकटार्थियों का प्यार है उनकी टिकट, और इंतहा हो गई है उनका इंतजार करते करते आंखें पथरा गई हैं उनकी कि आएगी कब congress की सूची। congress कैंडिडेट की जो लिस्ट आनी है, मात्र एक दिन बचा है नामांकन के लिए, कल का दिन। इकतालीस सदस्यों की सूची congress ने जारी कर दी, एक इकतीस की, उसके बाद एक की और फिर नौ की, यानी कि तीन सूचियों में, तीन लिस्टों में इकतालीस कैंडिडेट तो आ गए, लेकिन उनचास कैंडिडेट्स के नाम अभी तक congress के डिक्लेयर नहीं हुए। ये congress की आपसी लड़ाई है या उनके अंदर एक प्रकार से क्यूरियोसिटी बढ़ा के रखना है, या फिर ये करना है कि लोगों में, कार्यकर्ताओं में, नेताओं में, जैसे भाजपा में भागम भाग हुई, वो भागम भाग कहीं ना हो। और इस सबको लेकर के जो टिकटार्थी हैं, जिनको चुनाव लड़ना है, उनकी धड़कनें बढ़ी हुई हैं। कुछ नेताओं ने तो नॉमिनेशन कर दिए हैं, जैसे आप पलवल विधानसभा से ही लें, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के जो समधी हैं करण सिंह दलाल, उन्होंने तो बिना टिकट आए हुए नामांकन कर दिया। वैसे भी करण सिंह दलाल अपनी उनकी अदा जो है अलग अदा होती है, हर अलग अदा में काम करते हैं, तो ये भी उनका एक अंदाजे बयां था। भूपेंद्र सिंह हुड्डा आकर के करण सिंह दलाल के चुनाव कार्यालय का उद्घाटन भी कर गए, यानी कि अभी तो लगन का जो पीली पत्री होती है, पीली चिट्ठी कह सकते हैं, वो ही नहीं लिखी गई थी दलाल साहब की, तो सगाई भी हो गई। क्योंकि अगर विवाह को लें या इलेक्शन को लें, चुनाव में मान लें पीली पत्री होती है जो चिट्ठी टिकट मिलना, पर्ची आना, टिकट की पर्ची, और विवाह पूरा संपन्न होगा जब चुनाव हो जाएगा। तो पीली चिट्ठी से लेकर के, यानी कि टिकट से लेकर के और नामांकन तक, इसको हम सगाई का दौर कह सकते हैं। लेकिन दलाल साहब ने तो अपनी सगाई कर दी वहां पर अपनी चुनाव, विधानसभा चुनाव में नामांकन करके। खैर, ये बात तो हुई आपसे थोड़ा सा मूड हल्का करने की, लेकिन उनका मूड तो बहुत भारी है ना जिनको इंतजार है टिकट का। congress के कई नेताओं के मेरे पास भी फोन आते हैं, हथीन से आते हैं, पृथला से आते हैं, होडल से आ, होडल का तो हो चुका, हथीन से आते हैं, पृथला से आते हैं, फरीदाबाद से आते हैं, बल्लभगढ़ से आते हैं, हिसार, सिरसा, तमाम डिस्ट्रिक्ट में जहां हमारे चाहने जानने वाले लोग हैं, उनका फोन आता है कि आपके पास कोई खबर है congress की सूची कब तक आ रही है। वैसे अब चर्चा ये है कि मल्लिकार्जुन खड़गे साहब जम्मू कश्मीर गए हुए थे आज, और वो शाम तक, देर शाम तक वापस आएंगे। चर्चा का शायद कोई और दौर चलना हो अभी congress की टिकट आवंटन के लिए, और आज रात को नौ दस बजे वो शुभ घड़ी आ सकती है जब congress के टिकट हो जाएं। छियालीस कैंडिडेट की लिस्ट वायरल हो रही थी आज। ये भी दोस्तों अजब इत्तेफाक है, ये अजब इत्तेफाक है कि चाहे लोकसभा का चुनाव था, लोकसभा चुनाव में भी congress कैंडिडेट्स की एक लिस्ट वायरल हो गई थी। बाद में congress के जो प्रभारी हैं दीपक बाबरिया ने कहा था कि हमारी कोई लिस्ट नहीं है, ये कोई ऑफिशियल लिस्ट नहीं है। अब अगर विधानसभा का चुनाव है तो विधानसभा को लेकर के कई बार लिस्टें लीक हो रही हैं। जैसे सरकार के पर्चे लीक होते थे पेपर के लिए, ऐसे congress पार्टी की टिकटों के पर्चे लीक हो रहे हैं। और जब पर्चा है, जब टिकट की सूची वायरल होती है तो उसको लेकर के कैंडिडेट्स में होता है तुरंत कि आ गई, आ गई, आ गई, शायद आ गई। उसके बाद वो पूछते हैं, बाद में पता चलता है कि लिस्ट तो फेक थी। वैसे एक बात भी है दोस्तों, ये जो सोशल मीडिया पर जो काम करने वाले लोग हैं और जो फेक लिस्ट तैयार करते हैं, इनका भी अंदाजे बयां बड़ा गजब का है। वही मोहर होती है, वही तारीख होती है, एआईसीसी का प्रेस रिलीज होता है और वो फेक लिस्ट हो जाती है। आज बड़ी चर्चा में रही congress की 46 सदस्यीय 46 कैंडिडेट वाली लिस्ट थी जो। आप इस लिस्ट को देखें, इसके अंदर तमाम हरियाणा के नाम तो हैं, लेकिन इसके साथ साथ इसके अंदर जो नाम फरीदाबाद लोकसभा के आ रहे हैं, इसके अंदर पृथला से रघुवीर सिंह तेवतिया का नाम है, बल्लभगढ़ से शारदा राठौर का नाम है, हथीन से मोहम्मद इजराइल का नाम है, पलवल से करण सिंह दलाल का नाम है, तिगांव से ललित नागर का नाम है, बड़खल विधानसभा क्षेत्र से विजय प्रताप सिंह का नाम है, यानी कि ये तमाम नाम चल रहे हैं और यही नाम चर्चाओं में है। लखन सिंगला का नाम भी है, ओल्ड फरीदाबाद, फरीदाबाद 89 से। नीरज शर्मा और उदय भान दो नेताओं को टिकट मिल चुका है। इसी प्रकार पूरे हरियाणा के 46 नामों की सूची ये वायरल होती रही और नेता एक दूसरे से पूछते रहे कि भैया आ गई क्या, हमारी भी आ गई क्या। अब कल का अंतिम दिन है नामांकन करने के लिए। आज रात को संभवतः वो शुभ घड़ी है जब congress के कैंडिडेटों की सूची आएगी और रात में ही आतिशबाजी हो जाएंगी, जिनको मिलेगी और जिनको नहीं मिलेगी वो मन महसूस कर बैठ जाएंगे, क्योंकि उनके पास समय भी नहीं बचेगा। जाएं तो जाएं कहां। जैसे भारतीय जनता पार्टी के अंदर तो भागम भाग हुई और आज केहर सिंह रावत ने नामांकन भर दिया हथीन विधानसभा से इंडिपेंडेंट के तौर पर। भारतीय जनता पार्टी के पुरोधा मानता हूं मैं रामबिलास शर्मा को, अगले वीडियो में चर्चा करूंगा आपसे उनके बारे में। रामबिलास शर्मा ने नॉमिनेशन कर दिया, तो मान लें तो क्या congress पार्टी अपने पार्टी के नेताओं कार्यकर्ताओं को यह मौका नहीं देना चाहती कि भैया अगर हम नहीं दे रहे तो फिर तुम कहीं और भी मत जाओ। congress की कैंडिडेट्स की जो सूची है उसको लेकर के हालांकि अब पूरी तरह से तय है, क्योंकि अब इसमें कोई संभावना नहीं है, कोई किंतु परंतु नहीं हो। मात्र अगर आप माने जो कार्य दिवस का जो समय है वो कल सुबह 10 बजे से लेकर के और शाम को 3 बजे तक, आज का दिन जा चुका है, 10 बजे से 3 बजे तक यानी कि लगभग 5 घंटे मिलेंगे लोगों को अपना नामांकन करने के लिए, और वो 5 घंटे अब इंतजार की घड़ियां तो समाप्त हैं।
वैसे आपको क्या लगता है कि congress की जो सूचियां वायरल होती हैं, क्या ये किसी एजेंडे के तहत होती हैं और या फिर कोई शरारत होती है? आज जो 46 सदस्यीय सूची जारी हुई, मैं आपको दिखा रहा हूं लगातार, आपने देखी है, इस सूची के अंदर जो नाम है, आपको क्या लगता है इनमें से कितने सटीक बैठेंगे और कितने फेक होंगे? और आपको क्या लगता है कि Haryana Congress की जो लिस्ट है 49 कैंडिडेट्स की, क्या उसमें अब भी आज के बाद भी कोई इंतजार रहेगा या एक ही लिस्ट में सारे नाम आ जाएंगे? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।